क्या आपको मालुम है सब्जियों का राजा आलू स्किन को निकारने में राम बांड साबित हो सकता है वैसे तो आलू का इस्तिमाल स्किन के किद्धा धबे हटाने और आखों के धार्क सरकल से निजात पाने के लिए लंबे समय से किया जाता रहा है आज हम आपको इसके ऐसे इस्तिमाल बताएंगे जिनहें अपना कर आपकी त्वचा पर कसाव के साथ साथ स्किन का ग्लूब बढ़ेगा आलू और अंडे का फेस पैक तैयार करने के लिए आधा अलू को घिस कर उसका रुपए निकालें अब इसमें एक अंडे का सफेध हिसा मिला कर अच्छी तरह मिक्स कर लें तैयार पैर को चेहरे और गर्दन पर लगा कर 20 मिनट के लिए छोड़ दें साधे पानी से फेस्ट धोलें इसका असर आपको तुरंत नजर आएगा आपको बता दे आलू और हंडे के फेस्ट पैक को लगाने से चेहरे पर गलो के साथ आपके पोर्स भी टाइट होते हैं आलू और दही का फेस्ट पैक एक बड़ा चमश्च आलू का पेस्ट लीजिए और इसमें एक बड़ा चमश्च दही मिलाईए करीब हाधे धंटे तक इस पेस्ट को रखती जिए अब चेहरे पर इस पेस्ट को लगाए यह आपकी स्किन को तरोधाजा कर देता है यह आपकी स्किन को टाइट करने में भी मदद करता है आलू और हल्दी का फेस्ट पैक आलू और हल्दी का फेस पैक स्किन की रंगत को निखारने में मदद करता है इससक लिए आधे आलू को घिस लें और इसमें एक चुटकी हल्दी मिलाकर चेवरे पर लगाकर आधे गंटे के लिए छोड़ दें अब आप अपने फेस को नार्मल पानी से साफ कर लें हफते में एक बार इस फेस पैक को जरूर लगाएं आलू और दूद का फेस पैक आधे आलू को चील कर उसका रुपे निकाल लें और इसमें दो चमच कचा दूद मिलाकर अच्छी तरह मिक्स करके कॉटन की मदद से अपने फेस और गर्दन पर लगाएं बीस मिनट के बाद अपने चेहरे को धोलें सब्ता में दो से तीन बार इस फेस पैक को लगाने से चेहरे की रंगत की चमक को बढ़ा देता है आलू और नीमबू का फेस पैक आलू का पेस्ट बना लीजिए अब इसमें एक चमक्ष नीमबू का रुपे मिलाएं और चेहरे पर लगा लीजिए 15 मिनट बाद चेहरे को धोलें यह नैचुरल फेशिल ब्लीज का काम करता है यह आपकी डार्ट स्किन कॉमपलेक्शन को दूर करने में मदद करता है एक बड़ा चमक्ष चालू का रुपे में दो चमक्ष नीमबू का रुपे और दो चमक्ष मुलतानी मिट्टी मिला कर पैक तयार करें अब इसे 10 से 15 मिनट तक चेहरे पर लगा कर छोड़ दें अब ठंडे पानी से चेहरे को धोएं इस से आपके चेहरे के दाग दूर हो जाएंगे और आपका चेहरा दमक उठता है